तो ये है mahindra jeeto strong. Jeeto का यहाँ पे नया वेरिएंट यहाँ पे लॉन्च करा गया, जिसमें बहुत सारे यहाँ पे चेंजेस करे गए हैं, बहुत सारे यहाँ पे इंप्रूवमेंट करी गई है सस्पेंशन में, पेलोड में, और यहाँ पे फीचर्स भी काफ़ी सारे नए ऑफर करे गए हैं। तो आपके साथ इस वीडियो में हम बहुत सारी जानकारी यहाँ पे शेयर करने वाले हैं। छोटी वीडियो रहेगी और ये डिटेल्ड वीडियो रहने वाली है। तो क्या इसमें पेलोड रहेगा, सस्पेंशन, फीचर्स, कंफर्ट और बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे शेयर करने वाले हैं। सबसे पहले चाबी कुछ ऐसी यहाँ पे आपको मिल जाती है, दो यहाँ पे चाबी दी गई है। तो दोनों में यहाँ पे आपको महिंद्रा का बैज मिल जाता है, आगे भी और पीछे भी यहाँ पे बैजिंग दी गई है। सबसे पहले बात करते हैं यहाँ पे इंजन ऑप्शन के बारे में। तो यहाँ पे आपको दो इंजन ऑप्शन दिए गए हैं, एक आपको मिल जाता है डीजल, एक यहाँ पे सीएनजी दिया गया है। तो दोनों के जो यहाँ पे पावर और टॉर्क फिगर्स है वो आप चेक कर सकते हैं अपनी स्क्रीन के ऊपर। दोनों में यहाँ पे जो माइलेज आपको मिल जाती है वो बेस्ट इन क्लास दी गई है, यानी कि जो यहाँ पे राइवल्स हैं जैसे कि सुपर कैरी हो गया या फिर एस हो गया, उससे यहाँ पे आपको बेहतरीन माइलेज मिल जाती है। डीजल में यहाँ पे दी गई बत्तीस की माइलेज और सीएनजी में मिल जाती है पैंतीस की माइलेज। तो ये क्लेम्ड यहाँ पे माइलेज महिंद्रा ऑफर कर रही है। साथ में यहाँ पे आपको तीन साल और बहत्तर हज़ार किलोमीटर की वारंटी मिल जाती है। और बात करते हैं यहाँ पे हम डिज़ाइन के बारे में, तो कुछ ऐसी यहाँ पे आपको इसकी फ्रंट लुक मिल जाती है। तो यहाँ पे हेलोजन हेडलैम्प दिए गए हैं, यहाँ पे टर्न इंडिकेटर्स और ये कनेक्टेड है एक ग्रिल के थ्रू। तो यहाँ पे एक ग्रिल दी गई है, तो काफ़ी बोल्ड और अच्छी लग रही है ये वाली ग्रिल। तो आप डिज़ाइन चेक कर सकते हैं। और यहाँ पे महिंद्रा कहता है कि यहाँ पे आपको मिल जाता है सेमी फॉरवर्ड डिज़ाइन। तो जो पुरानी जीतो थी तो उसमें आपको काफ़ी मजबूत यहाँ पे डिज़ाइन दिया गया और यहाँ पे भी और बेहतरीन आपको मिल जाता है सेफ्टी। तो यहाँ पे अगर कोई भी यहाँ पे इम्पैक्ट होता है तो यहाँ पे जो भी अंदर पैसेंजर होंगे वो बिल्कुल यहाँ पे सुरक्षित रहेंगे। और mahindra jeeto एक बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग ब्रांड है, इसके अभी तक दो लाख से भी ऊपर यहाँ पे यूनिट सेल हो चुके हैं। यहाँ पे फॉग लैम्प इंस्टॉल करवा सकते हैं और यहाँ पे रिफ्लेक्टर्स मिल जाते हैं। हनीकॉम्ब पैटर्न डिज़ाइन यहाँ पे ग्रिल दी गई है, साथ में यहाँ पे नंबर प्लेट लगेगी और यहाँ पे अप्रोच एंगल भी काफ़ी बढ़िया आपको मिल जाता है। तो ख़राब रास्तों में ले जाने में भी कोई दिक्कत नहीं होने वाली। और साइड से भी आप चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पे mahindra jeeto के साथ ऑफर करिए फ्री एक्सीडेंटल इंश्योरेंस, जिसकी यहाँ पे कीमत आपको मिल जाती है दस लाख रुपए ड्राइवर के लिए। तो वो भी काफ़ी अच्छी बात है। और यहाँ पे आप टायर चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपको टायर का साइज़ मिल जाता है बारह इंची वन फोर्टी फाइव। फ्रंट में दिया गया मैकफिर्सन सस्पेंशन। तो यहाँ पे आप किसी भी ख़राब रास्ते से लेके जाएंगे तो यहाँ पे जो ड्राइवर और पैसेंजर है वो बिल्कुल यहाँ पे कंफर्टेबल रहेंगे, उनको यहाँ पे कोई भी तकलीफ़ नहीं होने वाली। और रियर की बात करें तो रियर में यहाँ पे आपको पट्टे कमान नहीं मिलते, बल्कि यहाँ पे दिया गया semi trailing suspension with shock absorbers. तो यहाँ पे सस्पेंशन दिया गया और महिंद्रा कह रहा है कि यहाँ पे सस्पेंशन में काफ़ी ज़्यादा इंप्रूवमेंट भी करी गई है। और साथ में फ्रंट में दी गई डिस्क ब्रेक और रियर में आपको मिल जाती है सेगमेंट फर्स्ट, यानी कि कोई और भी जो उसकी कॉम्पिटिटर गाड़ी है वो बिल्कुल भी ये फीचर ऑफर नहीं करी। तो यहाँ पे आपको मिल जाता है वैक्यूम असिस्टेड ड्रम ब्रेक्स, तो काफ़ी अच्छी यहाँ पे आपको स्टॉपिंग पावर मिल जाती है। और ग्राउंड क्लियरेंस की बात करें तो एक सौ अस्सी एम एम की यहाँ पे ग्राउंड क्लियरेंस दी गई है। व्हील बेस आपको काफ़ी लंबा दिया गया है जो है पच्चीस सौ एम एम का। और ग्रॉस व्हीकल वेट यहाँ पे आपको सी एन जी में मिल जाता है पंद्रह सौ पचानवे किलो और यहाँ पे डीजल में दिया गया सोलह सौ पाँच किलो। यहाँ से भी आप चेक कर सकते हैं।
यहाँ पे आपको स्पेयर टायर मिल जाता है, साथ में मिरर दिया गया है, स्नॉर्कल दिया गया है। इसके साथ ही बात करें यहाँ पे फ्यूल टैंक के बारे में तो यहाँ पे आपको डीजल में टैंक मिल जाता है साढ़े दस लीटर का और यहाँ पे आपको मिल जाता है सीएनजी में अड़सठ लीटर का, यानी सिक्सटी एट लीटर्स का। सीएनजी की ब्रांडिंग मिल जाती है, यहाँ पे रिफ्लेक्टर्स दिए गए हैं, यहाँ से आप रस्सी बांध सकते हैं, तो हुक्स आपको मिल जाते हैं। थ्री बैरल यहाँ पे आपको टेल लैम्प्स मिल जाते हैं और जो ये टेल लैम्प्स है ये आपको मिल जाते हैं हेलोजन में। दो पार्किंग सेंसर्स दिए गए हैं, यहाँ पे आपकी नंबर प्लेट लगेगी और साथ में यहाँ पे आपको लाइट भी मिल जाती है। और डिपार्चर एंगल यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं, काफ़ी बेहतरीन यहाँ पे आपको डिपार्चर एंगल दिया गया है। जैसे कि हम यहाँ पे इंजन स्पेसिफिकेशन यहाँ पे डिस्कस कर चुके हैं, डीजल आपको मिल जाता है टू सिलेंडर और सीएनजी एक सिलेंडर आपको इंजन दिया गया, काफ़ी बेहतरीन यहाँ पे आपको माइलेज दी गई है। साथ में यहाँ पे दिए गए हैं मड गार्ड्स और यहाँ पे आपको मिल जाती है महिंद्रा की बैजिंग। बात करें यहाँ पे इस डाला के बारे में तो यहाँ पे जो इसकी आपको लेंथ मिल जाती है वो है सात दशमलव चार फीट और यहाँ पे जो चौड़ाई दी गई है वो है यहाँ पे चार दशमलव नौ फीट। तो ये आपको स्पेसिफिकेशन मिल जाती है। पेलोड की बात करें तो यहाँ पे जीतो प्लस के कंपैरिजन में बहुत सारे यहाँ पे चेंजेस करे गए हैं। पहले से 100 किलो यहाँ पे आपको ज़्यादा पेलोड मिल जाती है। सीएनजी में दी गई साढ़े सात सौ किलो की पेलोड, पहले साढ़े छः सौ मिलती थी और यहाँ पे डीजल में दी गई सवा आठ सौ किलो यानी आठ सौ पंद्रह किलो की आपको पेलोड मिल जाती है। डाला को ओपन करना है तो बहुत आसान है, यहाँ से सब इसको आप ऐसे करेंगे, यहाँ से खुल गया और इसको ऐसे आप करेंगे तो यहाँ पे ये खुल गया। इसको आप नीचे कर सकते हैं बहुत ही आराम से। अब चलते हैं यहाँ पे अंदर कैबिन में क्या क्या फीचर्स ऑफर करे गए हैं वो चेक कर लेते हैं, फिर बात करेंगे प्राइस के बारे में। चाबी यहाँ पे हम लगा लेते हैं। तो कुछ ऐसे यहाँ पे आपको mahindra jeeto strong का कैबिन मिल जाता है। ऑल न्यू यहाँ पे डिजिटल क्लस्टर दिया गया है, तो इसके बारे में भी अभी हम बात करने वाले हैं। साथ में ये है पीछे देखने के लिए शीशा, तो यहाँ पे जो भी आपने सामान रखा हुआ है वहाँ पे आप देख सकते हैं इस शीशे के द्वारा। ये है सीट्स, तो यहाँ पे आपको दो इंडिविजुअल सीट्स दी गई हैं, तो दो लोग यहाँ पे बहुत ही आराम से बैठ सकते हैं, इवन यहाँ पे तीन लोग भी बैठ सकते हैं। हैंड ब्रेक दी गई है, कोई भी यहाँ पे एडजस्टमेंट नहीं दी गई सीट्स में, हेडरेस्ट यहाँ पे ऑफर नहीं करा गया। ये है हेडलैम्प लेवलर और कुछ ऐसा यहाँ पे आपको मिल जाता है फ्रंट डोर, तो यहाँ पे हैंडल दिया गया है और ये जो है आपको बिल्कुल ही सॉफ्ट टच मिल जाता है। और ये है डोर खोलने के लिए और इसको आप विंडो को ऊपर नीचे कर सकते हैं, मैनुअल यहाँ पे आपको दिया गया है। तो अंदर बाहर होना भी बहुत ही ज़्यादा आसान है। और जब आप यहाँ पे जीतो को ड्राइव करेंगे तो बहुत अच्छा यहाँ पे व्यू मिलता है। बहुत यहाँ पे वाइड यहाँ पे ग्लास दिया गया है और ये वाला शीशा भी आप चेक कर सकते हैं। कोई भी यहाँ पे बाधा क्रिएट नहीं करता बिल्कुल भी।
साथ में यहाँ पे आप कुछ सामान रख सकते हैं और कुछ ऐसा यहाँ पे आपको जैसे मॉडर्न डे गाड़ियों में स्टीयरिंग व्हील दिया गया, वैसा ही यहाँ पे आपको मिल जाता है, कोई एडजस्टमेंट नहीं दी गई। महिंद्रा की बैजिंग टू स्पोक आपको स्टीयरिंग व्हील मिल जाता है, साथ में यहाँ पे फ्लैट बॉटम ये यूनिट दिया गया है। तो स्टीयरिंग व्हील की लुक काफ़ी बढ़िया। ऑल यहाँ पे इलेक्ट्रिक नहीं दिया गया, लेकिन इसको यहाँ पे यूज़ करने में इतनी मेहनत भी नहीं लगती। और ये है jeeto strong, यानी जीतो का नया फीचर जो है डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर। चाहे कोई नौजवान हो या कोई एजेड हो, उसके लिए यहाँ पे जो जानकारी है उसको पढ़ना बहुत ही ज़्यादा आसान है, क्योंकि आप देख सकते हैं कितना बड़ा यहाँ पे फॉन्ट दिया गया, हर एक चीज़ का, स्पीड का हो गया, क्लॉक का हो गया, किलोमीटर्स का हो गया। और यहाँ पे आपको मिल जाता है डबल इंडिकेटर। और यहाँ से आप जो जानकारी है उसको आप यहाँ पे बदल सकते हैं, यहाँ से और यहाँ से। तो यहाँ पे ड्राइविंग टाइम ये शो कर रहे हैं, यानी कितना हमें यहाँ पे समय हो गया गाड़ी चलाते हुए। साथ में यहाँ पे आपको मिल जाता है ओडोमीटर, यानी कि कितना किलोमीटर चला चुके हैं, ट्रिप ए ट्रिप बी, यानी कि डुअल ट्रिप मीटर आपको मिल जाता है। और जो यहाँ पे वाइपर है काफ़ी अच्छी तरीके से जो यहाँ पे शीशा है वो साफ़ कर देता है, बहुत ज़्यादा अच्छी कवरेज यहाँ पे आपको मिल जाती है इस शीशे के द्वारा। तो देख सकते हैं हम कितनी अच्छी कवरेज ऑफर करते हैं। दो स्पीड का यहाँ पे आपको वाइपर दिया गया, लो और हाई। और यहाँ पे दिया गया फोर स्पीड का manual gear box plus reverse gear. तो यहाँ पे केबल शिफ्ट मैकेनिज्म दिया गया, जिस वजह से यहाँ पे जो गियर शिफ्ट है वो आपको बहुत ही ज़्यादा स्मूथ मिल जाती है। साथ में यहाँ पे कोई म्यूजिक सिस्टम या फिर एसी ऑफर नहीं करेंगे। और यहाँ पे भी आपको मिल जाते हैं डमी बटन्स। तो यहाँ पे अगर आप कुछ यहाँ पे एसेसरीज लगवाना चाहें तो उसके लिए ये दिया गया है। ट्वेल्व वोल्ट का एक सॉकेट दिया गया है। साथ में यहाँ पे आपको कुछ जगह मिल जाती है सामान रखने के लिए। और नीचे भी काफ़ी अच्छी जगह दी गई है ग्लव बॉक्स में। तो यहाँ पे आपको ये लॉकेबल ग्लव बॉक्स मिल जाता है, कोई भी यहाँ पे डॉक्यूमेंट्स रखने के लिए। तो यहाँ पे आपको काफ़ी जगह मिल जाती है। साथ में यहाँ पे कोई सनवाइज़र नहीं दिया गया, आपको यहाँ पे मिल जाती है हेलोजन लाइट, और इससे आपको बहुत ही अच्छा पीछे का व्यू मिल जाता है। साथ में यहाँ पे आपको मिल जाता है ड्राइवर साइड सनवाइज़र पे टिकट होल्डर की जगह। तो यहाँ पे ड्राइवर भाई अपनी टॉल रिसिप्ट रख सकते हैं। और बात करें यहाँ पे पेडल्स के बीच में गैप के बारे में, साथ में जो क्लच है वो बहुत लाइट दिया गया, इतना लंबा आपको क्लच का ट्रैवल नहीं मिलता है, यानी कि आपको पैर में बिल्कुल भी दर्द नहीं होने वाली। क्लच और ब्रेक में आपको काफ़ी अच्छा डिफरेंस मिल जाता है। और यहाँ पे भी आप गैप चेक कर सकते हैं। और यहाँ पे आप साथ में अंडर थाई भी चेक कर सकते हैं। मेरी पाँच ग्यारह हाइट है, अंडर थाई मेरे को अच्छा मिल जाता है। यहाँ वाला जो पैसेंजर है वो भी कंफर्टेबल रहेगा। अब बात करते हैं यहाँ पे प्राइस के बारे में। तो यहाँ पे आपको पाँच लाख अट्ठाईस हज़ार रुपये मिल जाता है डीजल मॉडल का प्राइस, और पाँच लाख पचपन हज़ार रुपये से स्टार्ट हो जाता है सी एन जी मॉडल का प्राइस। तो सबसे बढ़िया बात मेरे को जीतो की लगती है, बहुत ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी गाड़ी है, क्योंकि माइलेज आपको इतनी अच्छी मिल जाती है, पेलोड इतनी अच्छी मिल जाती है, साथ में कंफर्ट इतना अच्छा है, तो आप एक ही बारी में बहुत ज़्यादा सामान ले जा सकते हैं और यहाँ पे आपको फ़ायदा बहुत ज़्यादा होने वाला है। बहुत ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी गाड़ी है mahindra jeeto strong। और भी कमर्शियल गाड़ियों की हमने यहाँ पे बहुत सारी इंपॉर्टेंट जानकारी शेयर करी है, तो फटाफट से बाकी वीडियोस भी चेक करें। आपके क्या यहाँ पे विचार है jeeto strong के बारे में, वो भी आप हमें बताएं कमेंट सेक्शन में।